Welcome to S R EDUPLUS group. आज हम बात करेंगे BOTANY में TERMINOLOGY की, जो टर्म, टर्म्स हम यूज़ करते हैं BOTANY के लिए उनके बारे में बात करेंगे। तो इसमें हमारा पहला टर्म है जो है वो है हैबिटाट। हैबिटाट मीन्स एक किसी पॉपुलेशन या किसी, अ, जी स्पीशीज़ को रहने के लिए जो लोकेलिटी होती है वहाँ पे, अ, उसको हम कहेंगे हैबिटाट। तो हैबिटाट डिपेंड्स कि मतलब आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं कि वो प्लांट का प-, पर्टिकुलर सराउंडिंग कैसा है, मतलब वो ये भी इस पर भी डिपेंड करता है कि अवेलेबिलिटी ऑफ फूड या सोर्स मटेरियल जो, जो उसके सर्वाइवल के लिए उसको सपोर्टिंग है, तो इन सबको इंक्लूड करके एक हैबिटाट बनता है। नेक्स्ट हमारा है हर्ब। हर्ब हम बात कर सकते हैं, कह सकते हैं कि एक ऐसा प्लांट होता है जो कि काफ़ी शॉर्ट लिव्ड होता है, कम टाइम के लिए इस-, उसका लाइफ स्पैन होता है। जैसे कि एग्जांपल आप ले लीजिए रेनिकुलस, तो ये काफ़ी कम टाइम्स के लिए होता है। सपोज कीजिए आप छ-, छः से नौ महीने तक का विद इन ईयर जो है इनकी लाइफ स्पैन होती है। सेकंड हमारा है श्रब्स। श्रब्स में क्या होता है कि आप श्रब्स मान सकते हैं कि ये हर्ब के कंपेयर में थोड़े इनकी हाइट ज़्यादा होती है, आप दो पाँच से छः मीटर तक का आप मान सकते हैं, कभी-कभी दस मीटर तक भी हो सकती है। तो ये सारे जो प्लांट होते हैं ये वुडी होते हैं और टिपिकल एरियल स्टेम के होते हैं। अ, इसमें अच्छा खासा डेवलपमेंट मीन्स, अ, जो है डेवलपमेंट होता है, अ, प्लांट का। तो इनकी साइज़ हर्ब के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा, अ, बड़ी होती है। एग्जाम्पल आप मान सकते हैं कैप्रोसिस, तो ये हमारा श्रब्स के कैटेगरी में आता है। और ट्री को अगर देखें तो आप जो भी अब जो हायर प्लांट्स आप देख रहे हैं अपने आसपास, ये सारे जो हैं ट्री कहलाएँगे, जिनकी की लाइफ स्पेन काफ़ी ज़्यादा होती है, हर्ब्स और श्रब्स के कंपेयर में तो बहुत ही ज़्यादा होती है। तो ये जो है, अ, इनका, अ, अगर हम नॉर्मल बात करें, जैसे कि आप अपने पास देखते हैं मैंगो ट्री, नीम ट्री जो है, ये सारे हमारे हायर प्लांट्स ट्री में आएँगे। फिर हमारा एनुअल प्लांट्स कौन से होते हैं? एनुअल प्लांट हम वो कह सकते हैं जो जिनका कि एक साल का लाइफ स्पेन होता है लगभग। तो ये जो है आप इसका एग्जांपल एक अच्छा देखिए तो ब्रासिका का मान, मानिए, जैसे कि मस्टर्ड जो जिसे हम कहते हैं, तो जो कि और कुछ जैसे क्रूसीफर्स के मेंबर्स होते हैं, ये सारे एनुअल प्लांट्स होते हैं, मतलब कि इनका लाइफ स्पेन लगभग विद इन अ ईयर होता है। नेक्स्ट हमारा टर्म है बाइनियल। तो बाइनियल प्लांट्स होते हैं जो आप मान के चलिए कि एक डेढ़ से दो साल लग जाते हैं। ये, अ, जो है ये भी आप कह सकते हैं कि, अ, रिप्लेस करते हैं न्यू शूट्स को, कि जो है ये कभी-कभी क्या करते हैं, अ, अंडरग्राउंड से काफ़ी नए नए स्ट्रक्चर्स निकाल के, अ, खुद को सर्वाइव करते हैं। लगभग इनकी लाइफ स्पेन दो साल तक होती है।
तो एग्जाम्पल के लिए आप कह सकते हैं डेफ्रेनियम, जो कि वुडी है और पेरेनियल होती है और मोस्टली परमानेंट वुड होती है इसकी। स्टेम वगैरह इसकी काफ़ी हार्ड होती है as compare to other lower plants. तो ये सारे इसके कैरेक्टर होते हैं। फिर है हमारा नेक्स्ट टर्म है पैरासाइट। पैरासाइट हम उनको कह सकते हैं कि और ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपने सर्वाइवल के लिए किसी और पे डिपेंड करते हैं और मोस्टली क्या करते हैं कि ये पैरासाइट टर्म ही ऐसा यूज़ होता है कि जिस पे वो डिपेंड रहते हैं वो उसका नुकसान करते हैं। खुद का तो फ़ायदा रहता है लेकिन वो उन जिस पर वो डिपेंड रहते हैं उनका नुकसान करते हैं। तो जैसे कि आप कस्क्यूटा यहाँ पे ले सकते हैं एग्जांपल। कस्क्यूटा आप अमरबेल को भी कह सकते हैं, जिसको कि आप देखेंगे कि इसको जहाँ भी डाल देंगे तो आप खुद के लिए तो वो अच्छा खासा एनवायरनमेंट क्रिएट करके खुद को सर्वाइव करेगा, लेकिन जिस पे वो, जिससे वो सक करके अपना न्यूट्रिशन लेता है उस प्लांट को वो हार्म करता है। तो ये हमारा पैरासाइट हुआ। फिर हमारा है एपीफाइट्स। एपीफाइट प्लांट्स का होते हैं कि वो सिमिलर टू पैरासाइट होते हैं, लेकिन बस फ़र्क इतना है कि एपीफाइट्स जो है ये जिस पे डिपेंड होते हैं उसका नुकसान नहीं करते हैं, तो ना फ़ायदा करते हैं ना नुकसान करते हैं। तो ये अप, अपना तो ये सर्वाइवल अपना सपोर्टिंग एज अ उस पर रहते हैं, लेकिन उसका नुकसान नहीं करेंगे। तो ये हमारे एपीफाइट्स होते हैं। एक इसका एग्जांपल अगर लें तो ऑर्किडेसी का मेंबर जो प्लांट होता है वो इसी में आता है। नेक्स्ट है हमारा मेसोफाइट्स। मेसोफाइट्स जो है आप कहेंगे कि प्लांट जो कि एवरेज वाटर कंडीशन में जो है सर्वाइव कर सकता है उसको हम मेसोफाइट्स प्लांट कहेंगे। नेक्स्ट है हाइड्रोफाइट्स। हाइड्रोफाइट प्लांट्स की मोस्टली वो पूरा तरह से डिपेंड ही होता है, प्लांट पानी में ही सर्वाइव कर सकता है। तो ये हमारे हाइड्रोफाइट्स हैं, जैसे कि आप मान सकते हैं निपट्यूनिया, हाइड्रोला, ये सब जो है हाइड्रोफाइट प्लांट्स होते हैं। नेक्स्ट हमारा टर्म है ज़ीरोफाइट्स। ज़ीरोफाइट्स में क्या होता है कि ऐसी कंडीशन जो बहुत ही अनफेवरेबल कंडीशंस होती हैं, बहुत ही ड्रॉट कंडीशंस होती हैं, उसमें जो प्लांट्स ग्रो करते हैं उनको हम ज़ीरोफाइट प्लांट्स कहते हैं, जिसमें कि अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर शॉर्टेज होती है। तो ये सारी चीज़ें उसमें काफ़ी जो है रेयर कंडीशंस में जो प्लांट ग्रो होते हैं उनको हम ज़ीरोफाइट प्लांट्स कहेंगे। तो जैसे कि एग्जांपल है कैक्टस वगैरह। फिर नेक्स्ट हमारा आता है सेप्रोफाइट्स। सेप्रोफाइट्स वो प्लांट्स होते हैं कि जो खुद को ग्रो करने के लिए वो किसी ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिक मैटर का सहारा लेते हैं, या आप कह सकते हैं कि डेथ और डिके पर वो जो है उसके टिश्यूज़ जो हैं ग्रो करते हैं। जैसे कि एग्जांपल आप मान लीजिए मोनोट्रोपा, जो एक देखिए यहाँ पे एक डायग्राम यहाँ पे आपको शो हो रहा है, जो कि ह्यूमस नीचे सॉइल है। अब ह्यूमस सॉइल कौन सी होती है जिसमें कि सारी चीज़ें मिक्सअप होता है, जैसे कि स्मॉल सॉइल पार्टिकल्स है, फिर अगर जो ट्विग या प्लांट की जो लीव्स होती हैं उनका जो है डिकम्पोजिशन होता है या फिर कोई भी ऐसी चीज़ है जिस, जो डिकम्पोज हो रही है, उस पर जो प्लांट ग्रो कर रहे हैं वो हमारे सेप्रोफाइट्स हुए हैं। नेक्स्ट हमारा जो है आता है टर्म रूट। तो रूट हम कह सकते हैं कि रूट ऐसे प्लांट को कहते हैं जो कि, सॉरी, ऐसे टर्म को कहते हैं जो कि क्या करते हैं, जो प्लांट का, एक तो प्लांट दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, रूट एंड शूट। तो शूट तो जो सॉइल के अबव पार्ट होता है वो हमारा शूट कहला रहा है, और जो सॉइल के बिलो है तो वो हमारे रूट कहला रहे हैं। अब रूट में भी मोस्टली अगर मेन देखें तो वो दो हैं, जिसमें कि पहला हमारा है टैप रूट। तो रूट का फ़ंक्शन तो आप नॉर्मली कह सकते हैं कि रूट का काम है कि ये प्लांट को पूरी तरह से कहीं पे एंकरिंग प्रोवाइड करना, या फिर और साथ में उसके एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर और न्यूट्रिशन का या सॉल्ट इनटेक, मिनरल्स इनटेक जो होता है वो सारा रूट पे डिपेंड करता है। तो ये हमारा रूट का है। और रूट हमारे जो है यहाँ पे दो टाइप के रूट्स की बात कर रहे हैं, क्योंकि मोस्टली यही है मेन। और पहला है टैप रूट। टैप रूट जो है वो क्या होता है, सिंपल जो है आप देखेंगे यहाँ डायग्राम, यहाँ पे एक सिंगल जो है रूट का होता है, है जो कि वर्टिकली जो है डाउनवर्ड्स में लेटरल रूट्स निकले होते हैं। तो जैसे कि आप एग्जाम ये यहाँ पे जो डायग्राम आप देख रहे हैं, पा रहे हैं, ये जो है डाइकॉट का है, जो कि कैजनस कज़न की इस तरह के प्लांट्स या जितने भी आप दाल वाले प्लांट्स मान सकते हैं डाइकॉट के, ये सारे इसी कैटेगरी में आते हैं, ये टैप रूट का है। फिर नेक्स्ट है हमारा एडवेंटिशियस रूट। इसमें क्या होता है कि एडवेंटिशियस रूट में जो डिपेंड होती है, इसमें आप देखेंगे बिल्कुल <clears throat> side से जो रूट निकली होती हैं उनको हम एडवेंटिशियस रूट कहेंगे। और ये क्या करते हैं, ये as a helping supportive main root को, जो सेंट्रल रूट होती है उसको सपोर्टिंग एज अ एक्ट करते हैं। तो ये एडवेंटिशियस रूट आप देखेंगे मोनोकॉट्स में, जैसे कि मोनोकॉट्स प्लांट, जैसे कि आप गेहूँ, वीट, राइस, इन सब प्लांट्स में आप देखेंगे तो आपको एडवेंटिशियस रूट दिखेगी। आप जब भी इन, इन प्लांट्स को देखिए, मोनोकॉट और डाइकॉट, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। मोनोकॉट आप कह सकते हैं कि ऐसे प्लांट्स जो कि आप अगर जो किसी सीड का उसका कवर हटाते हैं तो वो सिंगल एक सिंगल सीड उसमें निकलती है तो वो मोनोकॉट कहलाएगी। सपोज़ आप राइस का सीड अगर जो ओपन कर रहे हैं उसका कवर, तो आप देखेंगे एक सिंगल राइस निकलता है। वेयर आप अगर जो पल्सेस की सीड्स निकाल, उसको अगर जो आप उसका कवर हटाएँगे तो उसमें देखेंगे दो डिफरेंट अलग अलग जो है डिवाइड हो जा रही हैं अंदर से दाल। तो ये हमारी डाइकॉट है। तो जो डाइकॉट में होती हैं वो हम आप देखेंगे टैप रूट होती है, और जो ये आप इसमें देखेंगे मोनोकॉट्स में वो आप देखेंगे जो है एडवेंटिशियस रूट। तो एडवेंटिशियस रूट भी दो तरह की, एक ब्रांच है एक अनब्रांच है। ब्रांच जो है जिसमें कि ब्रांचेस उसमें एक्सिलरी ब्रांचेस निकली होती हैं रूट में वो होती हैं, और अनब्रांच में वो सिंगल जो है ब्रांच वाली होती हैं, उसमें एडवेंटिशियस जो साइड से ब्रांचेस होती हैं वो नहीं निकली होती हैं। फिर नेक्स्ट हमारा आता है जो है फाइब्रस रूट। फाइब्रस रूट आप देखेंगे जैसे कि आप कुछ जो जैसे कि आप दूब का प्लांट लें तो उसको अगर जो आप देखेंगे निकाल के तो उसकी जो रूट्स होती हैं कुछ इस शेप में होती हैं, तो ये जो है फाइब्रस रूट कहलाएँगी। फिर नेक्स्ट है हमारा जो प्रॉपर्टीज़ इनकी होती हैं वो हैंगिंग एरियल ROOTS की तरह एक्ट करती हैं, जैसे कि एग्जांपल है फाइकस। सिल्क रूट कौन सी होती हैं? सिल्क रूट आप कह सकते हैं कि ऐसी ROOTS जो कि नोड्स, स्टेम के नोड्स से जो है डिराइव होती हैं, वो सारी जो है सिल्क रूट होती हैं। तो इस, ये स्टिल्ट रूट में क्या है कि एग्जांपल अगर जो आप देखें तो सैक्रम। फिर नेक्स्ट है हमारा एरियल, एरियल ROOTS तो नॉर्मल हैंगिंग रूट जो एरियल ROOTS होती हैं वो हमारी एरियल ROOTS कहलाती हैं। जो कि हैंगिंग ROOTS ऐसी ROOTS होती हैं जो कि आप देखेंगे प्लांट्स में साइड ऐसे एरियल पार्ट में निकली होती हैं अबव the ground, जो कि क्या करती हैं मॉइस्चर वगैरह या जो एनवायरनमेंट में जो कुछ उनको न्यूट्रिटिव मिलता है वो सारी सक करती रहती हैं, एब्जॉर्ब करती रहती हैं आप कह सकते हैं। तो ये एग्जाम्पल है इसका ऑर्किड। नेक्स्ट हमारा है क्लाइंबिंग रूट। तो क्लाइंबिंग रूट आप देखेंगे कि ऐसी ROOTS होती हैं जो कि किसी को सपोर्ट करके वो क्लाइंब करती हैं। मोस्टली आपने देखा होगा घरों में जैसे मनी प्लांट वगैरह लगा होता है तो ये उसमें सपोर्टिंग रूट होती है जो कि क्या करती है, एक तो उसमें ROOTS उसकी काफ़ी लंबी बड़ी होती हैं और वो खुद को किसी मीडियम से या सपोर्ट से पकड़ के ऊपर चढ़ती रहती है। बेटल्स के प्लांट्स हैं, ये सारे इसमें एग्जाम्पल हैं इसके। फिर है नेक्स्ट हमारा रेस्पिरेटरी ROOTS. ये क्या हो जाएंगी, जैसे कि स्पॉन्ज ROOTS जो होती हैं तो इसमें जो है रेस्पिरेशन का काम करती हैं, वो रूट बाहर निकल कर प्लांट को एक्सेस जो वाटर होता है उनको निकालने का काम करती हैं ताकि बैलेंस बना रहे। तो ये हमारी रेस्पिरेटरी रूट हुई, एग्जाम्पल इसका है जुरेसिया। फिर नेक्स्ट हमारा है निमेटोफोर। निमेटोफोर जो ROOTS होती हैं वो आप मोस्टली पाएंगे सॉल्टी या मैनग्रोव एरिया जहाँ होता है, जहाँ की जैसे कि जो कहीं सी के पास में जो एरिया होता है वो काफ़ी सॉल्टी एरिया होता है, पानी वहाँ का बहुत सॉल्ट होता है। तो आप देखेंगे कि वहाँ के जो प्लांट्स होते हैं वो खुद को कैसे अडॉप्ट करते हैं कि उसमें निमेटोफोर नाम का कुछ ऑर्गन लगा होता है। तो निमेटोफोर में आप देखेंगे कि इसमें जो एरियल ROOTS निकली होती हैं छोटे छोटे बल्ब लाइक स्ट्रक्चर, तो ये क्या करते हैं निमेटोफोर, जैसे कि इसमें यहाँ पे आप देख रहे हैं ये निमेटोफोर एक है, तो इसमें जो सॉल्टी एरिया होता है पानी का वो उसमें ये निमेटोफोर से छोटे छोटे पोर्स होते हैं इस पर, तो ये जो है अपने उनसे जो वाटर वाला पोर्शन वाला ज़्यादा एक्सेस, क्योंकि सॉल्ट इनटेक अगर जो ज़्यादा हो जाता है प्लांट्स में तो वो उनके बैलेंस के लिए वहाँ से जो है वाटर सॉल्ट उसको इवेपोरेट किया करते हैं, तो जिसकी वजह से इसमें बैलेंस बना रहता है। तो ये हमारा न्यूमेटोफोर का एग्जाम्पल है। तो ये आप देखेंगे कि जो हमारे मैनग्रोव फॉरेस्ट होते हैं उन, उनमें ये जो है ROOTS पाई जाती हैं। तो नेक्स्ट हमारा है ट्यूबरस रूट। तो ट्यूबरस में क्या होता है कि इसमें आप देखेंगे कुछ सैलो, कुछ उभरा हुआ स्ट्रक्चर उसमें डेवलप हो जाता है, जिसकी वजह से जो है इसमें का कुछ स्टार्ची या कोई चीज़ जो हमारी कार्बोहाइड्रेट्स होती है वो कलेक्ट हो जाती है। जैसे कि आप एग्जांपल मान लीजिए पोटैटो वगैरह में, तो ये ट्यूबरस रूट का एग्जांपल है। फिर है पैरासिटिक रूट। पैरासिटिक रूट जैसे कि आप आपने देखा होगा कस्क्यूटा जो अमरबेल होती है उसको अगर पैरासिटिक रूट ही बोलेंगे, क्यों? क्योंकि देखिए वो पैरासाइट मैंने अभी पहले बताया है कि जिस पे वो डिपेंड रहता है उसे सक करता है, उससे अपना एब्जॉर्प्शन लेता रहता है न्यूट्रिशन, वेयरएज उसको हार्म भी पहुंचाता रहता है। तो ये पैरासिटिक रूट होते हैं। तो अमरबेल कुछ ऐसे ही फंक्शन करता है। तो ये हमारा पैरासिटिक रूट हुआ। फिर हमारा है एपीफाइट्स। तो एपीफाइट्स में क्या होता है कि हैंगिंग एरियल ROOTS होती हैं, जैसे कि ऑर्किड में आपने देखा होगा, ऑर्किड के प्लांट्स में हैंगिंग एरियल रूट जो कि एब्जॉर्प्शन एनवायरनमेंट से ह्यूमिडिटी या आप देखेंगे कुछ जो है वाटर मॉलिक्यूल्स वो एब्जॉर्ब किया करती हैं। फिर है एक्वेटिक ROOTS में क्या होता है कि उसमें जो है वाटर प्लांट जो हमें होता है वो हमेशा प्लांट जो रहेगा एक्वेटिक में, पानी में या कहीं भी वाटर बॉडीज़ में, तो वो उसमें जो है कैप रूट नहीं होती है और वो उसमें रूट हेयर जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो पानी का पूरा सर्कुलेशन मेंटेन रखते हैं। जैसे कि एग्जांपल है पाइस्टिया। फिर है असेंबली ROOTS। तो जो है असल जो है एसिमिलेटरी ROOTS जो हैं वो आप देखेंगे एरियल ROOTS जो होती हैं जिसमें कि क्लोरोफिल है, जैसा कि टीनोस्पोर, ये हमारा एसिमिलेटरी ROOTS होती हैं। फिर है नेक्स्ट हमारा कोनिकल ROOTS। कोनिकल में आपने देखा होगा कि ये कैरेट्स वगैरह हैं जो कि कोन शेप का स्ट्रक्चर होता है जिसमें कि फ्लैशी पार्ट होता है जो न्यूट्रिटिव वैल्यू ये रहता है। नेक्स्ट टाइम हमारा फ्यूजीफॉर्म। फ्यूजीफॉर्म ROOTS जो होती हैं वो हमारी अगर आप देखेंगे रेडिश मूली वगैरह में फ्यूजीफॉर्म में होती हैं। इसमें भी वही फ्लैशी एरिया होता है जिसमें कि हमारा स्टोर रहता है न्यूट्रिशन। फिर है नेपीफॉर्म। नेपीफॉर्म में आप देखेंगे टर्निप, जो कि एक आप देखेंगे कुछ ओवल टाइप का ये पूरा उसमें उसमें फ्लैशी पार्ट होता है। ये ये जो हम टर्म यूज़ कर रहे हैं कॉनिकल, फ्यूजीफॉर्म, नेपीफॉर्म, ये इनके स्ट्रक्चर के बेस पे हम इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। फिर है नेक्स्ट हमारा है फैसिलिटेटिव रूट। तो इसमें क्या होता है, जैसे कि क्लस्टर ऑफ फ्लैशी रूट्स होते हैं, तो आप देखेंगे एस्पार्गम, तो एस्पार्गस में क्या होता है कि आप फ्लैशी रूट्स जो है ये सेम वही फंक्शन करते हैं जैसे कि जो एरियल रूट्स करते हैं। तो ये बंच में प्रेजेंट होते हैं और सकिंग का प्रोसेस कंटिन्यू करते हैं। फिर है नोडुलेटेड ROOTS. नोडुलेटेड ROOTS में आप देखेंगे कि जैसे कि कुछ रूट्स में प्लांट्स होते हैं जिनमें कि नोडुल्स वगैरह जो फॉर्मेशन होती है, जैसे कि आप देखेंगे कुछ जो ये प्लांट्स हमारे पल्सेस के प्लांट्स होते हैं, लेगुमिनस प्लांट्स, जैसे कि कैजनस कज़न वगैरह, या फिर आप ग्राम ले लें या पाइज पाइजम सतावियम का प्लांट ले लें, ये सब क्या करते हैं, ये जो है नोडल्स इसमें होता है जिसमें कि बैक्टीरिया होता है, वो बैक्टीरिया जो है नाइट्रो नाइट्रोजन का फिक्सेशन करता है, जिसकी वजह से इन रूट्स में नोड्स फॉर्मेशन हो जाता है। और ये आप देखेंगे ज़्यादातर दहल जो दलहन की फसलें जैसे कि लेगुमिनस जो क्रॉप होती हैं उनमें पाए जाते हैं। फिर है हमारा नेक्स्ट है बीडेड या मोनिफॉर्म्स जो है रूट होती हैं, वो क्या होता है, बीडेड स्ट्रक्चर होती है। बीडेड स्ट्रक्चर आप जैसे इसमें देख लीजिए, यहाँ पे बीड लाइक स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसमें जो जहाँ जहाँ भी नोड टाइप का स्ट्रक्चर दिख रहा है वो उसमें जो है कुछ स्टोरेज वगैरह होती है जो, और प्रॉपर न्यूट्रिशन जो है उसमें स्टोर हो जाता है, जिसकी वजह से वो टाइमली वो उसको सक किया करते हैं प्लांट्स। तो ये हमारा मोनलीफॉर्म जो है रूट हो गया। फिर नेक्स्ट है हमारा एनुलेटेड रूट। एनुलेटेड रूट में क्या होता है कि इसमें एनुअल वो उसमें रिंग्स बनी होती हैं, सिंपल रूट होती है लेकिन इसमें रिंग लाइक स्ट्रक्चर जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे इस रूट में, इसमें बीच बीच में जो प्लांट है उसमें रिंग लाइक स्ट्रक्चर बना हुआ है जिसमें कि सेलिंग होती है और बॉडी इसमें और स्टोरेज वगैरह या एब्जॉर्प्शन वगैरह इन्हीं रिंग्स वो में आके बैलेंस मैन में जो है प्लांट को सर्कुलेट हुआ करता है। फिर है नोडुलस रूट कौन सी होती हैं, अगर आप देखेंगे जो अच्छा जो सेल्वन रूट्स में बहुत ही स्लो पार्ट होता है जो नियर एपेक्स, तो वो जो है हमारी नोडुलस रूट हो जाएंगी। जैसे कि जो आ, हम आप देखें आप देखेंगे करक्यूमा अमाडा जो प्लांट होता है इसमें जो है नोडुलस रूट होती हैं। फिर नेक्स्ट ये हमारा जो है आज का टॉपिक यहीं तक है। फिर आगे हम बात करेंगे स्टेम के बारे में, ये हमारी नेक्स्ट स्लाइड में रहेगा।